नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। आप देख रहे हैं SPN9NEWS की खास पेशकश आज की बात। और आज की बात में हम चर्चा करने वाले हैं himachal pradesh में aam aadmi party को लेकर। aam aadmi party गुजरात में बड़े जोरों शोरों से नजर आ रही है, लेकिन himachal pradesh में क्या होने वाला है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हालांकि दो फेस उतरे थे चुनाव प्रचार के लिए, एक भगवंत मान और दूसरा मनीष सिसोदिया, लेकिन यहाँ पर CM फेस की भी बात करनी, क्योंकि गुजरात में तो आ, देखा जा रहा है कि CM फेस जो है वो जोरों शोरों से कहीं ना कहीं एक बेहतरीन चेहरा होगा, उसमें राघव चड्ढा का भी नाम शामिल है। लेकिन ये देखना होगा कि क्या इस himachal pradesh के इलेक्शन में aam aadmi party की तरफ से क्या राघव चड्ढा वहाँ भी उतरेंगे, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि गुजरात में कोई और फेस आएगा। जैसे पंजाब के लिए एक ओपिनियन पोल के जरिए एक नंबर जारी किया था, उसमें जनता से पूछा था कि आखिर कौन सा चेहरा पंजाब के लिए अच्छा होगा, और उसमें से भगवंत मान का नाम सामने आया था। तो ठीक ऐसी ही रणनीति शायद गुजरात में अपनाई जा रही है। तो क्या himachal pradesh में राघव चड्ढा बेहतर होंगे या फिर गुजरात में राघव चड्ढा बेहतर होंगे? इस खास चर्चा हमारे साथ मौजूद है राहुल सर। राहुल सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, पहला सवाल मेरा यही है कि गुजरात चुनाव में aam aadmi party जो है जो है वो कहीं ना कहीं बहुत जोरों शोरों से नजर आ रही है, ताकत दिखा रही है, और वहाँ पर लग भी रहा है कि सत्तर से अस्सी सीटें वो ले सकती है। और कांग्रेस पार्टी जो दूसरे नंबर की राजनीतिक पार्टी हुआ करती थी वो कहीं ना कहीं पीछे नज़र आ रही है, लेकिन aam aadmi party गुजरात में ठीक प्रदर्शन कर रही है। लेकिन himachal pradesh की अगर इलेक्शन की बात करें तो वहाँ पर तो तारीखों की घोषणा भी हो चुकी है, लेकिन वहाँ पर aam aadmi party इतनी जोरों शोरों से नजर नहीं आ रही, लेकिन वहाँ पर मनीष सिसोदिया और भगवंत मान जा पहुँचे हैं रैली करने। तो आप मुझे ये बताइए कि वहाँ पर क्या प्रदर्शन और क्या प्रभाव इन दोनों के जरिए जनता का मिल, देखने को मिल सकता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि aam aadmi party इस वक्त बहुत ज़्यादा मजबूत है और गुजरात की जनता की मैं देखिए सबसे पहले बात कर लेता हूँ तो गुजरात की जनता आज aam aadmi party के मुद्दों को पसंद कर रही है, आज aam aadmi party के हर एक बात पर ध्यान दे रही है। यही वजह है कि गुजरात में ऐसा लग रहा है कि aam aadmi party इस बार पचास से ज़्यादा सीटें निकाल ले जाएगी। देखिए, हिमाचल का भी आप जिक्र कर रहे थे, देखिए हिमाचल का जिक्र करना जरूरी है क्योंकि इस चुनाव के शोर शराबे में हम देख रहे हैं कि हिमाचल की गिनती नहीं है, हिमाचल चुनाव का कोई जिक्र ही नहीं हो रहा है। भाई हिमाचल का स्टेट जो है वो भी मायने रखता है। गुजरात के लिए सब लोग दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं। देखिए गुजरात के लिए अगर मैं बात करूं इसलिए भी ज्यादा दौड़ा जा रहा है क्योंकि इसका दो हज़ार चौबीस से फर्क पड़ेगा। गुजरात यानी कि पीएम मोदी की नाक, यानी कि बीजेपी की इज्जत, तो ये इसीलिए बीजेपी जो है वो पूरा जोर लगा रही है गुजरात में, इसीलिए aam aadmi party भी पूरा जोर लगाती नजर आ रही है। और रही देखिए हिमाचल की मैं बात देख रहा हूं तो हिमाचल में aam aadmi party जिन मुद्दों को लेकर उतरी है वहां पर जनता उन्हें कह रही कि हाँ ये मुद्दे आने चाहिए, ये मुद्दे जरूरी है। क्योंकि देखिए यहाँ पर बीजेपी अभी तक थी, क्या कर रही थी, बेरोजगारी बढ़ा रही थी, महंगाई बढ़ा रही थी, अशिक्षा बढ़ा रही थी, धर्म जाति पर राजनीति कर रही थी, इसके सिवाय नहीं आता क्या और कुछ नहीं कर पाते ये लोग। लेकिन aam aadmi party कम से कम दिल्ली से चलकर गुजरात आती है, हिमाचल जाती है, मुद्दों की बात तो करती है।
पहले कहा जा रहा था कि पंजाब में जो CM होंगे वो राघव चड्ढा होंगे, जब उन्होंने नंबर जारी नहीं किया था व्हाट्सएप नंबर, लेकिन बाद में ये तय हो गया कि भगवंत मान, जनता ने खुद पसंद किया कि भगवंत मान वहाँ के CM हो गए और हालांकि CM वो बन भी चुके हैं। तो मेरा सवाल ये था कि राघव चड्ढा को वो कमान नहीं मिल पाई जो कमान पंजाब की मिलनी चाहिए थी। ये कयास भी लगाए जा रहे थे कि भगवंत मान तो कुछ समय के लिए मुख्यमंत्री बने, बाद में इस्तीफा दे देंगे और राघव चड्ढा पंजाब के मुख्यमंत्री बन जाएंगे। ऐसे कई सारे बयानबाजी अब सोशल मीडिया और मीडिया के दौर पर हमें जानने को मिल रही थी। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको लगता है कि अब समय आ चुका है गुजरात और himachal pradesh को लेकर CM का चेहरा अब राघव चड्ढा होंगे?
देखिए, राघव चड्ढा का अगर मैं जिक्र करूं तो देखिए गुजरात में एक बड़ी जिम्मेदारी उन्हें दी गई है। अभी हाल ही में रैली करने गए थे, प्रचार प्रसार करने गए थे और देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि युवा के हिसाब से मुख्यमंत्री चेहरे के लिए वो ठीक है और अगर उन पर मुख्यमंत्री चेहरे का दाव नहीं खेलती है aam aadmi party तो मेरे हिसाब से शायद उनके साथ नाइंसाफी वाली बात होती नजर आएगी। कहीं ना कहीं जरूरी है राघव चड्ढा पर दाव खेला जाए। भाई राघव चड्ढा एक ऐसा चेहरा जिसको पंजाब की जनता ने सर आंखों पर बिठाया, गुजरात की जनता जो है उनके बातों को ध्यान से सुन रही है, पढ़े लिखे वर्ग से आते हैं राघव चड्ढा, चीजों को समझते हैं, राजनीति को समझते हैं।
तो राघव चड्ढा himachal pradesh के लिए बेहतर है या फिर गुजरात के लिए?
दिल्ली में हाँ
क्योंकि देखो ऐसा तो कहा जा रहा है कि 50 से 60 या 70 सीटें गुजरात में aam aadmi party ला सकती है, अगर बाई चांस जीत जाती है, ऐसा नहीं है कि जीत नहीं सकती, पंजाब में भी ऐसा ही हुआ था कि एकदम से जीत गई। तो अगर गुजरात में aam aadmi party जीतती है तो गुजरात के लिए बेहतर चेहरा इनका है राघव चड्ढा का या फिर himachal pradesh के लिए?
देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि भाई एक पोल, देखिए पोल आजकल चल रहा है, हर कोई चैनल पोल चला रहा है, कोई सी वोटर, कोई ये वोटर, कोई वो वोटर। मैं कह रहा हूँ कि aam aadmi party एक छोटा सा पोल करते, पोल में गुजरात चुनाव को लेकर बात कर ले, हिमाचल को लेकर बात कर ले, राघव चड्ढा का नाम CM को लेकर कर ले, ये कर ले कि भाई CM चेहरा राघव चड्ढा कहाँ से होनी चाहिए, इन्हें मुख्यमंत्री कहाँ से बनाया जाए, गुजरात से या हिमाचल से। जनता अपने आप बता देगी। जनता का फैसला तो हमेशा aam aadmi party मानती है, जनता के लिए वो काम करती नजर आ रही है। और अगर जैसे कि जनता गुजरात की बात करे तो गुजरात में उतार दीजिए, हिमाचल की बात करें तो हिमाचल में उतार दीजिए।
मेरा एक सवाल ये है कि चलो ठीक है, CM चेहरा तो जनता कर लेगी, जनता को कौन सा CM पसंद है वो गुजरात के लिए हो या फिर himachal pradesh के लिए हो। मेरा सवाल इसमें एक और है कि जैसे aam aadmi party है वो दिल्ली मॉडल को लेकर गुजरात में उतरी है, दिल्ली मॉडल की तारीफ कर रही है, वहाँ पर स्वास्थ्य शिक्षा को लेकर बातें कर रही है, और himachal pradesh में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि एक बार पार्टी जो है वो दोबारा भी आ गई हो। तो क्या इस, इस बार himachal pradesh में जो इतिहास है वो aam aadmi party बदल सकती है, और अगर बदल सकती है तो किन मुद्दों पर? क्या दिल्ली मॉडल ही himachal pradesh में काम आ जाएगा?
देखिए aam aadmi party ने इतिहास बदलने की एक नई रणनीति बनानी शुरू कर दी। aam aadmi party इतिहास बदलने में माहिर है। aam aadmi party को दिल्ली की जनता ने सराखों पर बिठाया, पंजाब की जनता ने सराखों पर बिठाया। मैं देख रहा हूं कि गुजरात की जनता भी उनके मुद्दों को पसंद कर रही है, हिमाचल की जनता को पसंद कर रही है। और देखिए बीजेपी की जो दुकानें चल रही थी ना, जाति, समुदाय, धर्म को लेकर, मैं जिक्र करना चाहूंगा स्मृति ईरानी जैसी महिला चेहरा, भाई उन्होंने कभी महिलाओं को लेकर बात नहीं की। देखिए 2014 से पहले आप देखिए ना, गैस सिलेंडर हाथ में लेकर और पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर पोस्टर बैनर पर नजर आती थी, हाय महंगाई, हाय बेरोजगारी, हाय अशिक्षा, महिला सुरक्षित नहीं है। लेकिन 2014 के बाद सब कुछ ठीक हो गया।
सब कुछ ठीक।
2014 के बाद सब कुछ ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते थे कि भाई भारत की इकोनॉमी गिर रही है, ये एक बहुत ताज्जुब की बात है। 2014 से पहले आप उनके बयान को सुनिए, निर्मला सीतारमण बेतुका बयान देती है, कहती डॉलर मजबूत हो रहा है, रुपया कमजोर नहीं हो रहा है।
रुपया कमजोर हो रहा है।
भाई आप जनता को बेवकूफ समझते हैं, आप जनता को मूर्ख समझते हैं। ऐसे तो ये है कि भाई आ, अनाज अनाज के दाम नहीं बढ़ रहे, आपने खाना कम कर दिया इसलिए आपके शरीर में नहीं लग रहा है। तो ऐसे तमाम तरह के ऊट पटांग वाले बयान बीजेपी देती आई है।
अच्छा, एक लास्ट सवाल मैं मैं आपसे और ले लेता हूँ।
हाँ।
देखो, तमाम पार्टियों के पास तमाम महिला चेहरा है, लेकिन aam aadmi party के पास कोई ऐसा महिला चेहरा नहीं है जिसको उसने कभी उतारा हो। तो आपको लगता है कि महिला चेहरा himachal pradesh में aam aadmi party की तरफ से कोई बेहतर हो सकता है, चाहे वो गुजरात की बात कर लो या फिर himachal pradesh की, कौन कोई एक ऐसा चेहरा? छोटी सी टिप्पणी।
देखिए महिला चेहरा मैं अभी देख रहा हूँ कि मेरे हिसाब से तो अभी कोई aam aadmi party में नजर नहीं आ रहा है और मैं जनता पे सब कुछ छोड़ना चाहूँगा। मैं ये कहना चाहूँगा कि जनता ही तय कर ले कि आ, महिला मुख्यमंत्री चाहिए या राघव चड्ढा जैसे मुख्यमंत्री चाहिए या उन्हें मुख्यमंत्री कैसा चाहिए। देखिए aam aadmi party ने अभी तक मैं इतना कहूँगा कि जो जो वादे किए वो पूरे किए हैं, चाहे वो दिल्ली हो चाहे पंजाब हो। और गुजरात में क्या कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल, भाई आपने एक पार्टी को सत्ताईस साल मौका दिया, आप हमें पाँच साल का मौका दीजिए। भाई ये लोकतंत्र है ना, लोकतंत्र में जनता सबको वोट दे रही है, जब सबको सपोर्ट कर रही है, भाई पाँच साल देने में क्या दिक्कत है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार के पाँच साल जनता बहुत खुशी खुशी से aam aadmi party को दे रही है और बदलाव हो रहा है।
जनता तय करेगी, ये राहुल सर ने बोल दिया कि जनता तय करेगी उनका CM कौन होगा और CM फेस के तौर पर गुजरात में और himachal pradesh में किसको वोट मिलेंगे और कौन सी पार्टी वहां जीत कर आई। हालांकि हिमाचल में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि कोई पार्टी दोबारा वहां पर आई हो, किसी ने वहां इतिहास ऐसा कभी बना नहीं है। लेकिन अगर aam aadmi party जीत जाती तो ये देखना होगा कि उनकी तरफ से कौन सा चेहरा गुजरात में CM फेस होगा और कौन सा चेहरा himachal pradesh में CM चेहरा होगा, क्योंकि दिल्ली मॉडल की तारीफें तो यहाँ पर नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भी उसकी तारीफें की गई हैं, चाहे वो शिक्षा का मॉडल हो या फिर चिकित्सा का मॉडल हो। अब देखना ये बाकी होगा कि राघव चड्ढा की क्या भूमिका रही गुजरात में और himachal pradesh में, क्या राघव चड्ढा का जो एक सपना रहा है CM बनने का वो पूरा होगा इस बार? ये सवाल सिर्फ सवाल है। आखिर हम मिलते रहेंगे, आपको रूबरू करवाते रहेंगे हकीकत से और आपको हर एक अपडेट्स गुजरात और himachal pradesh से देते रहेंगे। देखते रहिए SPN9NEWS। बहुत शुक्रिया।